तो देखिए वो शौप के बाद यहां पर जो है दबंग काइट सेंटर जो जावेद भाई है बहुत सारा स्टाउक होता है सब कुछ बहां नहीं रखते यह दूसरी शौप है और यहां भी सब गत्तों में पतंगे भरी भी हैं जावेद भाई लगनी रहा था यहां तो आपने बहुत सारी पतंगे भरी भी हैं बिल्कुल यहां चारो तरफ सब तरफ बैग और कार्टन भरे वे हैं जो चलिए यह चोटे फर्मे की थोड़ी सी है और अच्छी पतंग यह भी फर्मा यह भी अच्छा है काफी बहुत बढ़िया फर्मा फिनिशिंग अच्छी पतंग में और पंद्रा रुपए यह कार्टन देखिए पूरा भरावा है अलग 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 कलर के पत्ते मिल जाएंगे अलग अलग नीला काला जी यह सब वहीं में एफ एस कपुण टो कम प्राइज की पतंगों से जो है हम भी हमेशा कहते हैं कम प्राइज के मांजों से शौफ किया करिए यह जिसे 15 रुपए यह बहुत महंगी महंगी पतंगों में जाने की जरुवत नहीं है यह तालिग भाइग कोई बात नहीं है तो आपको जो रेट बताया गया था या जो रेट होगा वही मिलेगा और इसमें किसी को कलर देखें मांगार भी है मेरे पास बहुत बढ़िया देखिए तो बढ़िया कुशूरत काम करते हैं एमटी तालीप और बढ़िया पतंगे होती है इनकी लंबा फर्मा मीडियम फर्मा जी और प्राइस का इशू नहीं है जो प्राइस होगा वही मिलेगा आपको फिलाल आप लोग जोड़ जाएए गए अगर आपने रूपाय बताएं तो मैं बता दूँ रूपाय के हिसाब से सबसे अच्छी पतंग हमें यही लग रही अभी तक यही है और बहुत अच्छा है यह बहुत बहुत बढ़िया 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 कलेक्शन है पतंग होगा बहुत बढ़िया जावेद भाई बिलकुल एक नंबर पतंग है एकॉर्डिंग प्राइज चौदा रुपाय में बहतरीन कलेक्शन और अधिया अधनान सलीम की पतंग देखे तीन इंची बैग है जी तीन इंची चार सो रुपाय का हम दे रहे हैं यह बैग फैंसी बैग है जी और इसका ज़रे देखे यह फैंसी बैग है यह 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 यह यह बिए चार सो रुपाय में दे रहा है एक ही प्राइज एक ही प्राइज है दूनों का तो चाहे बड़ा ले चाहे चोटा ले दोनों फैंसी बैग है जी और यह इसे लोग चालू बैग बोलते हैं जी चालू बैग में भी आप सो देखे बहुत अच्छे परिशे गा यह मात्र 500 रुपाय का बैग है 500 रुपाय तो जो लोग कह रहे थे कुछ बैग की शौटेज चले तो आप लोग जो है दबंग काई सेंटर से जिसको भी बैग चाहिए हो यह आप देखे सब बैग रखे हुए यहां पर 500 रुपाय और 400 रुपाय फैंसी में चाहिए हो तो 400 रुपाय और चालू में चाहिए हो वो भी अच्छा बैग है 500 रुपाय बैग है 500 रुपाय सेक्ड़ा यह आप देखिए छोटी पतंग है 500 रुपाय सेक्ड़ा है जावेद भाई ने तो सबको भीचे छोड़ दिया यह तो आपने बहुती बढ़िया बात बताई यह कितने है 5500 रुपाय सेक्ड़े शेक्ड़ा है वरी आपतंगे खुसूरत रंगीन पतंगे है चोटी बच्चों अला आपकण है लेकिन 1200 रुपाय सेक्ड़ा बहुत अच्छा अच्छा रंगीन डे में तो बच्चो वाला आटिकल है वह बड़िया आटिकल है यह पतंग है इसमें भी आटिकल बहुत अच्छा लग रहा है पांच रुपाय में मजोली और इसमें भी कलर है पाच रुपय में पाच रुपय का लगा हुआ है सब चाहिए हो चोटी पतंग चाहिए हो तो आप लोग जरूर संपर्ग करिए कर प्राइजिंग देखिए का जावेद भाई की इसमें सिर्फ नेली और काली पतंग मिलेगी यह पतंग 6 रुपई है मजोली अधी है तो अधी लग रही है बिल्कुल जोली है गोल्ट पर्मे की लिए हमने अपना फर्मा दिया है बनवाया है अपना यह 6 रुपई है यह एक नंबर आर्टिकल देखिए बहुती बढ़िया लगी नीरा मजोली यह दी लग रही है उच्छाय रुपई है और अगर जल्दी में देखेंगे तो जानी नवाय हमें चोटे फर्में की अधी लग रही है बतात राखे हो यह बुह बढ़ी हाग 6 रुपई और 20 1967 पांच रुपई बहुत बढ़िया और एक बढ़िया आर्टिकल दिखाया था भी इदर 14 रुपई की अध्धी वह भी बहुत खुशूरत थी की पतंग आती है और बढ़िया मेकर है यह इसमें रेट हो सकता है बले ही 19 बीस बाकी और दुकंदारों के मतादित मेरे पास हो सकता है जी तो के मेरे पास अगर जो रेट लग क्या था हम उससे एक रुपई पही काम करता हूँ ताजीद उर्फ चुन्ना बलिया मेकर होते हैं और पतंग खुशूरत लग रही है बनी अच्छी पतंग है बहुत ही प्यारी पतंग है बहुत बढ़िया काली पतंग है और यह किसकी पतंग है इस सब भी नहीं किये क्या अच्छा इसमें भी अलग अलग मेकर और रॉयल शहजाद की है तो पिर हम पिर अगर अलग अलग मेकर हैं तो हम पहले यहां से शुरू करते हैं यह साजी दूर्फ चुन्ना से कितने की मिलेगी जावेद बाई अठारा रुपई की पत सुरत बनी वी है और उसके बाद हमारे जो मेकर थे आपने क्या नाम बताया था रॉयल रॉयल शहजाद है और यह देखिए फर्मा इनका भी अच्छा है जावेद भाई कितने की पड़ेगी है फंद्रा रुपई की पड़ेगी थोड़ा साब मुश्किल हो रहा है भी नया मुराद पतंग दिखा रहे है जावेद भाई 15 रुपई का फर्मा और पतंग दोनों यह भी बहुत शांदार आर्टिकल है जी अजीम मुरादाबाद है और पतंग देखिए चील काट फर्मे पे है खीचिये चील जपट्टा भी लोग कहते है इसको और जितना भी दिखा सब अधी आर्टिकल है जावेद भाई यह जो चील काट है कितने की पड़ेगी सोला रुपई का देखिए शांदार फर्मा है और खिलाली बढ़ते जा रहे हैं कोई ना कोई खिलाली यहां पर आता रहता है अभी मैं खिलालियों से रूबरू कराऊंगा आपको मिलवाउं सारी यह सारी अधीम भाईटी यह सारा अधीम बाईटा है यहां निकाले ले ञए रहे हैं शॉला रुपई बताए ये उने सुला रुपई मैं पता गये यह तो फर्मा बदल गया है यह गो यह किसकी ए यह इनो ने लग्ते दारो तो खाओ कितने की मिलेगी सोला ही कि एकी प्राइज रॉयल शहजाद पंदरा बतायते शायद आपने बहुत सारी अन्बॉक्सिंग हो रही है बहुत सारी पतंगे है थोड़ा असा जावेद भाई ने बस ये जरूर कहूंगा कि लेट कर दिया एक दो दिन पहले आ जाना चाहिए था ये ब्लॉक्सिंग तो आप लोगों को और मज़ा आता अगर मेकर बदल जाएं तो बता दियेगा जावेद भाई कोई दूसरे मेकर निकले क्योंकि पतंगे बहुत सारी है इसमें लगह कितनी बता हैं 1200 ये भी पतं अच्छी लग रही है किसकी है बिल्कुल बढ़िया फर्मा बढ़िया पतंग है और 18 रुपए प्राइज बहुत शानदा पतंग है तहली राली से भी अच्छी पतंग है बहुत बढ़िया खूशूराद पतंग है खिलाल जो आपने एक पतंग दिखाई अभी हमको राजा काईट मेकर मुरादाबाद की बहुती बहतरीन और खुशूरत पतंग है वो कुछ एक आर्टिकल ऐसे निकलते हैं जो बहुती लाजवाब होते हैं और कभी-कभी मेकर जैसे लगता कि कभी बहुती बढ़िया काम करते हैं तो वैसे ही साजी चुन्नू की जो पतंग निकल लई है ये भी बिल्कुल डिफरेंट आर्टिकल है बहुत बढ़िया सफाई बढ़िया खुशूरत पतंग है अब कौन से मेकर हैं ये दिल्शाद की पतंग है दिल्शाद काईट मेकर मुरादाबाद के हैं सब थोड़ा सा लचीली रखी गई है पतंगे बहुत बढ़िया जावेद भाई ये फर्मा वही है बहुत बढ़िया दिखे प्लेन में और भी खुशूरत पतंग लग रही है पंदरी रुपए में पंदरी रुपए में जब भी मेकर बदलेंगे तो हमको जावेद भाई बताएंगे कि मेकर बदल गए हैं पत्ते के कलर अलग लग निकल रहे हैं अब्दुल समद बहुत प्यारी पतंग होती हैं ये खुदी बढ़िया मेकर हैं उस्ताद कहे जाते हैं अब्दुल समद क्या सुरत काम किया गया है अब्दुल समद का ये हमारे पास पहली बार पतंग आई है अधिशक नहीं आई कि पतंग है अब्दुल समद काइट मेकर जी अच्छा रुपई पतंग है एक और नाम जुड़ गया है और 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 फर्मा आप देखिए के चील काट चील काट परमाई ये आसिफ रह्मान ना जी बहुत हिए जावेद बार पतंग ऐसे दिखाईए जावेद भाई जड़ा सा करके क्या आप बढ़िया खुर्सूरत फर्मा है और आसिफ रह्मान काइट मेकर है जावेद भाई कितने की पड़ेगी किसी को बढ़िया मेकर बढ़िया पतंग पतंग तो अभी हमापर देखे आप सामने ही निकलती जा रही है जी यह देखिए सारा अन्बॉक्स की आए सिर्वाप लोगों के लिए पता चल जाए कि कौन से मेकर निकलना है कोई मेकर बढ़िया या कोई डिजाइन बढ़िया यह देखिए काले पे लाल पता और काले पे ही सफेद पता जावेद भाई बहुत ही बहतरीन आर्टिकल निका ले आज आपन आपने बहुत बढ़िया खुबसूराद पताग और अठारा प्राइज बताए आपने बहुत ही बढ़िया जी तो जावेद भाई खुद खिला नहीं है और इसलिए देखिए उनका मन नहीं भर ला है पताग देखिए यह सबसे अच्छी बात यहां देखने को मिल यह इसी सही होता है कि जावेद भाई खुदी अपनी पतंग मगा कि ही उनका मन नहीं वरता है देख रहे पतंग और खुबसूरत पतंग है इसलिए ह हाँ बिल्कुल सही कह रहे है कोई वो नहीं है गाता है झाल झाल